नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है mad Over Maps में। Mad Over Maps के माध्यम से हम काफी कुछ देख रहे हैं, शायद अपना environment, history, polity, conventions, geography तो होगा ही, ये सब हम बहुत अच्छे से देख रहे हैं। आप सभी का स्वागत है। This is Chandramouli welcoming you to this session. उम्मीद है आप लोगों तक आवाज जा रही होगी, उम्मीद है आप लोग इसको सुन पा रहे होंगे। आइए जल्दी से आपको कुछ सूचना दे देते हैं। पहली सूचना और निवेदन ये है, please have your photograph saved somewhere, we would be needing it soon. If you are consistent enough, we would be needing it. Good afternoon, जय हिंद, स्वागत है। सारे एजुकेटर्स कोशिश करते हैं आपको यहाँ बेस्ट देने का, they are trying to give you the best. तो कंटेंट लीजिए, सोचिए, एनालिसिस बनाइए और इस एग्जाम को बिल्कुल हम लोगों को सही से क्रैक कर लेना है। आइए आगे चलते हैं। सो सीएसई एश्योर का क्या मतलब है देखिएगा। टू इयर्स या उसके ऊपर का आप लेते हैं Subscription तो आपको वन ईयर का एक्सटेंशन हमारी तरफ से मिल जाएगा। You have CMC as the code that you can use. अब जिनको एडमिशन लेना होगा, अगर मेंटरशिप सपोर्ट चाहिए आपको तो you will have to join. आप अगस्त से देख सकते हैं, जुलाई वी आर डन। थोड़ा सा और आगे चलते हैं और आपको बता दें कि मेंस और ऑप्शनल की भी टेस्ट सीरीज हमारी चालू है, जिसका आप CMC पे लाभ ले सकते हैं। एंड uh, दो Subscription आपको दिखता होगा, प्लस और आइकॉनिक। इसका मतलब क्या है? प्लस में you get all the sessions, in iconic what you get is आपका डेडिकेटेड मेंटरशिप सपोर्ट मिलता है, आंसर राइटिंग मिलता है, काफी चीजें आपको इसमें मिल जाएंगी। तो CMC कोड का इस्तेमाल करके आप ले सकते हैं इसको भी। अगर कॉम्बो लेना है, combo means what, you have GS और ऑप्शनल दोनों एक साथ आप कर सकते हैं, एक साल के लिए, दो साल के लिए भी आप ले सकते हैं और इसमें भी काफी अच्छा आपका ऑफर मिल जाएगा CMC कोड पे। सिर्फ ऑप्शन लेना है तो अभी तक ऑप्शन आप लोगों ने चुन लिया होगा। Please understand this thing, by December try to finish the optional if you are attempting in 2023। आइए, अभी बहुत बढ़िया एक ऑफर है, 20% ऑफ चल रहा है, ऑल upsc CSE Subscription 20% off अभी चल रहा है। अगर आप मानिए दो साल का भी लेते हैं तो आपको 73602 में कॉम्बो मिल रहा है, लाइक जीएस एंड ऑप्शन दोनों मिल जाएगा। तो इसका लाभ ले लीजिए। CMC is my code. Why Unacademy? I think you want to crack, we want you to crack, we want to deliver the best content ever, and hence we are trying to request you to go ahead with this. 0% EMI पे मतलब आप ले सकते हैं, आपको पूरा पैसा एक बार में नहीं देना है, you can give it like, uh, पूरा आपको ईएमआई बना के दे सकते हैं 12 महीने 18 महीने के लिए, ठीक है। और ये टेलीग्राम चैनल इसको फॉलो कर लीजिए ताकि आप अपडेटेड रहे चीजों के साथ। और आज आपको एक बहुत बढ़िया बात बताएंगे। कहा जाता है कि यथाचित्त तथा वाचो यथा वाचः तथा क्रिया।
मतलब जैसा आपका चित्त होगा, जैसा आपका दिमाग होगा, मेंटालिटी होगी, माइंडसेट होगा, वैसे ही लगभग आपकी वाणी बन जाएगी। जैसी वाणी होगी लगभग वैसी आपकी क्रिया भी दिखने लगेगी। तो यहां से सब रिलेटेड है। If you are fine here, this words are, these words would be fine and your actions are fine. तो कोशिश करिए इन तीनों को कॉन्सोनेंस में रखिए और यही सच्चाई है जिंदगी की। गुड नून, जय हिंद। माया जी क्षमा चाहेंगे, कल तो session बना ही नहीं था, कल कोई session था भी नहीं, साढ़े नौ बजे होता तो हम जरूर लेते, कल कोई बना नहीं था session. आप यूट्यूब को थोड़ा सा देख सकते हैं, इसमें अपस्ट्रीम में आ जाता है कि कब कब क्या स्ट्रीम आने वाली है हमारी। आइए चालू करते हैं आज का session और आज का मुद्दा है berne convention. Berne convention पढ़ना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जब आप कोई ऐसी रचना रचते हैं, जब आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसके ऊपर आपको पेटेंट चाहिए, जिसके ऊपर आपको चाहिए कि इसको कोई और चुरा ना सके, then you have to protect it under some regime, जिसको कहा जाता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। क्योंकि ये आपने मेहनत करके बनाया है, आपका रिसर्च है, इसीलिए इसको बचाना जरूरी है, नहीं तो बाकी लोग इसको चुरा लेंगे। So these are your intellectual property rights that you have on your creation. Berne Convention किसके लिए, आइए देखते हैं। Berne Convention है प्रोटेक्शन ऑफ लिटरेरी, मतलब जो आप लिख सके, सुना सके, रच सके, and the artistic works is international copyright agreement that mandates equal treatment of copyrighted works by signatories known as Berne Convention. कहने का अर्थ है आपने एक लिटरेरी वर्क लिखा, आपको आपके देश में तो कॉपीराइट मिल गया, पर किसी और ने आइडिया चुरा लिया और बैठ के किसी और हिस्से में काम करता है और वो अपनी बुक निकाल दिया आपके ही उस आइडिया पे, that means copyright violet हुआ है। berne convention बोलता है, चूंकि एक ग्लोबल कन्वेंशन है तो बोलता है कि अगर आप इसको कॉपीराइट का दर्जा एक जगह देते हैं and you are joining us in the Berne Convention, that means कि अगर एक जगह कॉपीराइट है तो हर कंट्री में इसका कॉपीराइट होना चाहिए, कोई भी इसका कॉपीराइट का उल्लंघन नहीं करेगा। नमस्कार, जय हिंद, गुड आफ्टरनून, फिर से सभी का स्वागत है। तो berne convention डायरेक्ट प्रीलिम्स में आएगा, क्या है? लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क का प्रोटेक्शन के लिए इस कन्वेंशन का आना बहुत जरूरी था। आइए देखते हैं berne convention. आपको जान के हैरत होगा कि आज की बात है ही नहीं। अठारह सौ छियासी, 1886, Bern Switzerland, this was adopted. तो बर्न स्विट्जरलैंड में अभी हम देखेंगे, बता दिया हमने, ठीक है। It was adopted in 1886 in Bern Switzerland.
It requires signatory member countries to recognize copyrighted literary or artistic works in the same way that its national copyrights are recognized. मतलब आप अपने देश में जैसे कॉपीराइट्स को रिकॉग्नाइज करते हैं वैसे ही बाहर के भी कॉपीराइट्स को भी आप वही समान दर्जा देंगे। You will treat the copyrights of the world in the same manner that you treat your copyrights in your country. इससे शायद जो लिटरेरी वर्क करने का मन है वो बढ़ता रहेगा। अब मान लीजिए चेतन भगत साहब ने एक बुक लिखी हमारे इंडिया में, पता चला जमाइका में बैठ के कोई इनका आइडिया ले लिया और खुद बुक लिखने लगा। तो you have to protect your literary works, artistic works, ये आपको बचाना पड़ेगा। पेंटिंग है तो बचाना पड़ेगा। तो ये है किसके लिए? Literary artistic. अच्छा, इसमें देखिए कुछ बचता है। अंडर इट ऑल वर्क्स, देखिएगा अब ये आ गया प्रीलिम्स का क्वेश्चन, सब लोग गौर से सुनिएगा। All works except cinematography and photography, photography and cinematography, ये दोनों ही इसमें प्रोटेक्टेड नहीं होते हैं। All works but cinematography protect नहीं होता है, फोटोग्राफी प्रोटेक्ट नहीं होता है। All works except cinematography and photography, मतलब आप कोई सिनेमाटोग्राफी कर रहे हैं, कहीं आप सिनेमा कोई बना रहे हैं, अब इसका कोई आपके ऊपर एक, आप इसका आइडिया नहीं ले सकते, मतलब आप इसके ऊपर कोई पेटेंट नहीं कर सकते, ना ही आप किसी फोटोग्राफी भी कि नहीं नहीं फोटोग्राफी है ये, अब कहीं भी, भी ऐसा फोटोग्राफी नहीं होगा, you can not do this. तो सिनेमाटोग्राफी और फोटोग्राफी पे आप कोई भी ऐसा प्रोटेक्शन नहीं ले सकते हैं। Other than these all works are copyrighted for minimum 50 years term after death of author, but longer terms may be provided to related parties. तो ये काफी कुछ चीजें अब इसके अंदर भी चलती रहती हैं, याद रखने की जरूरत नहीं है, टेक्निकल नहीं आएगा। प्रश्न आएगा कि क्या कॉपीराइट, ये क्या सिनेमाटोग्राफी है प्रोटेक्टेड नहीं है। हाँ, तो अगर देखिए कॉपीराइट आप क्या बोलते हैं, हर कन्वेंशन का एक पार्ट आएगा, हर चीजों को करने का एक तरीका है। berne convention किसको बचाता है? लिटरेरी वर्क को बचाएगा, आर्टिस्टिक वर्क को बचाएगा, जिसमें सिनेमाटोग्राफी नहीं आएगी, इसमें सिनेमाटोग्राफी नहीं आएगी। हाँ, आप नेशनल लेवल पे तो आप प्रोटेक्ट करते ही हैं कॉपीराइट्स को ना, आपका कोई रेजीम होगा। जैसे हम बार-बार बोलते थे कि भारत में एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रेजीम बहुत कमजोर है, तो हमारा पिछली बार एक पॉलिसी आ गया तो हम लोग का थोड़ा सा मजबूत हो रहा है। हमने क्या देखते हुए बनाया कि आखिर इंटरनेशनल लेवल पे कैसा चल रहा है, the same we are trying to do. ठीक है, it allows signatories to apply fair use of copyrighted works in other broadcast or publications as reflection in WIPO Copyright Treaty 1996. अच्छा, अब हुआ क्या, अभी आपको कुछ दिन पहले हमने माराकेश आपको पढ़ाया था, द माराकेश एग्रीमेंट। हमने आपको उसमें एक चीज बताई थी कि अब यही वो किताबें हैं, देखिए वही किताबें हैं बची हुई हैं कॉपीराइट्स में, हमने क्या किया, अब माराकेश एग्रीमेंट के तहत या वीपो के तहत हमने क्या किया कि कभी हमें अगर फेयर यूज करने का जरूरत पड़े, लोगों को समझाना है, लोगों के बीच में एजुकेशन लाना है, तो कुछ ऐसी किताबें होंगी जिसके अंडर में, जिसके अंडर में we can try to have it printed और हम ऑथर को बता देंगे कि देखिए हम आपके कॉपीराइट का यूज कर रहे हैं यहाँ पे, because Marrakesh agreement या किसी और एग्रीमेंट के तहत हमने देखा है कि आपकी किताबें यूज हो सकती है, हम इससे कोई वैल्यू ड्राइव करना नहीं चाहते हैं। Is this come under prelims और मेंस? ये दोनों का ही है। प्रीलिम्स में तो डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन आएगा, मेंस में भी आ सकता है कि आखिर क्या रेजीम है, इंटरनेशनल लेवल पे क्या रेजीम है। We have this. India has been member of Berne Convention since April 1928। आजाद होने से पहले ही हम यहाँ पे कन्वेंशन के मेंबर भी बन चुके थे। अब आप सोच सकते हैं कि बनाया गया होगा, हम बने थे 1928। यहां प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, इंडिया साइंड और India is a signatory of Berne Convention since 1960s। वो ऐसे पूछ लेंगे, after independence India signed the Berne Convention. अब आपको पता होना चाहिए था, ये नेगेटिव लिस्ट हो गया हमारा। वैसे लगभग आपके सारे कन्वेंशन जो इंपॉर्टेंट हमने पढ़े हैं वो आजादी के बाद के ही हैं, पर ये 1928 में ही हम पहले से ही इसके मेंबर बन चुके हैं, berne convention के पहले से ही मेंबर बन चुके हैं। आइए आगे चलते हैं। विपो के बारे में हमने आपको कभी थोड़ा सा बताया था। विपो क्या है? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि 1967 में, 1967 में आती है। तो अभी तक विपो नहीं बना है, पर एक कन्वेंशन हो रहे हैं। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन 1967 में बनता है, पर 1880 से ही चीजें चालू है, कुछ ना कुछ एग्रीमेंट या ट्रीटी बन रही है। और देखते हैं क्या है। विपो बोलता है to encourage creative activity, to promote the protection of intellectual property throughout the world. It administers 26 international treaties. तो आपका विपो है अब आपके रेजीम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, आपके रेजीम को बचाने के लिए, किसके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रेजीम को बचाने के लिए विपो आया और इसने अब सारे ही ट्रीटी को अपने तहत ले लिया। जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है विपो का। हम लोगों ने पहले भी देखा, फिर से देख लीजिए, जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। Every year World Intellectual Property Day is celebrated on 26 April. 26 April को होता है। ये पीसीएस का सवाल आपका कई बार आ जाता है। विपो में लगभग आप देखेंगे तो एक सौ इक्यानवे मेंबर स्टेट हैं, याद नहीं रखना है। All member states of the UN are entitled though not obliged. Her UN का मेंबर इसका भाग बन सकता है, हर यूएन मेंबर इसका भाग बन सकता है, ऑब्लाइज्ड नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, बन सकता है स्वेच्छा से। It can be made, it is not obliged, it's not mandatory on the part of the country to be part of WIPO if it is part of UN. ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है।
अब देखिएगा, विपो आ रहा है 1967 में, कहां हेडक्वार्टर्ड है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड। पर यह कवायद चल रही है 1883 से ही। 1883 में एक पेरिस कन्वेंशन साइन होता है, किसके लिए? Protection of industrial property. Industrial property को बचाने के लिए पहला स्टेप लिया जाता है, जिसमें क्या बोला जाता है, भाई अगर आप अपनी industry, WIPO is World Intellectual Property Organization, 1967 में आया था। पर्पस इसका यही है कि सारे जो आपके ट्रीटीज होते हैं पेटेंट के, इंटेलेक्चुअल राइट्स के, कॉपीराइट्स के, ट्रेडमार्क्स के, इसको एक जगह एकत्रित करके एक बॉडी बना दी जाए जो इसको देखेगा, जो है विपो। इसका जरूरत यह है कि इंटरनेशनल लेवल पे यह मौजूद है तो एडमिनिस्टर कर सकता है। ठीक है, अब 1883 में ही पेरिस कन्वेंशन एक साइन हो जाता है, जिसके तहत देखा जाता है इंडस्ट्रियल पेटेंट्स को बचाने की बात चल रही है या इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी को बचाने की बात चल रही है। मतलब क्या, हमने अपने इंडस्ट्री में एक रिसर्च किया, उस रिसर्च को या हमने कुछ इन्वेंशन ढूंढे, अब हमें बचाना है क्योंकि बाहर की इंडस्ट्रीज बैठे हैं हमें खाने के लिए। हमने एक ऑटोमोबाइल इंजन बनाया, बाहर की कंट्रीज बैठी हैं उसको चुराने के लिए, बाहर की कंपनीज भी बैठी हुई हैं। How do I protect this? तो हमने कन्वेंशन किया कि भाई पेरिस कन्वेंशन के तहत अगर हमने किसी पे एक पेटेंट ले लिया है तो अब आप उस पे कुछ अपना अधिकार नहीं जमा सकते, आप अपना प्रोसेस ढूंढिए। This is my patent on this approach. जैसे कि आप पेटेंट लेते हैं, ट्रेडमार्क लेते हैं, इंडस्ट्रियल डिजाइन लेते हैं। आज तक तो आपको पता होगा, जैसे महिंद्रा का आजकल बहुत आता ना, बिग डैडी ऑफ एसयूवीज, वो है क्या? वो डिजाइन है। अब इस डिजाइन पे पेटेंट लिया गया। अब इस पेटेंट, अगर आप ऐसा डिजाइन देख के तो भाई कोई भी चुरा सकता है, कल को कोई अपनी गाड़ी में लगा देगा। आप खुद सोचिए ना भाई, फॉर्च्यूनर मान लीजिए, फॉर्च्यूनर का अपना एक डिजाइन है, अब कोई चुरा के अपने में लगा ले और निकाल ले एस फॉर्च्यूनर, कोई भी निकाल सकता है। So how do I protect this? I protect this by having some trademark, having some industrial designs being protected under certain regimes. लोगो बनाते हैं लोग अपना, लोगो बना के उसको बचाना पड़ेगा, नहीं तो कोई और ले लेगा। तो ये सब यूज होते हैं। आपका ये रिसर्च है, आपका टाइम लगा है, आपका पैसा लगा। आप सोचिए, I was reading this case study, आपने विस्तारा में कभी अगर ट्रैवल किया हो तो विस्तारा का पूरा एक कलर कोड है। आप देखेंगे पर्पल और गोल्डन एक कलर कोड है। पर्पल गोल्डन ही क्यों है, आपने कभी सोचा है? हम सोचते ही नहीं है। इसके ऊपर उन्होंने लाखों रुपए खर्च किया है पर्पल और गोल्डन चुनने के लिए। इंडिगो ने अपना जो भी एक रखा है एक बेंचमार्क, उसको चुनने के लिए लाखों रुपए खर्च किए। अब आप गए विस्तारा में, आपको बड़ा पसंद आ गया कि क्या बात है, एकदम गोल्डन और पर्पल एकदम जम रहा है। I will also have it at my home, I will apply this in my hotel, I will also sell it in my name. अब ये आप नहीं कर सकते, वो उनका पेटेंट है, आप इसको यूज नहीं कर सकते। They have done their industrial design thing और वो अपना रख सकते हैं।
हाँ, अब देखिए वो लोग चेंज करेंगे पर आपको कॉपी नहीं कर सकते। अगर कॉपीराइट पेनल्टी तो, तो फिर केस चलता है, फिर केस होगा। अब जो पार्टी का, जैसे मान लीजिए दिग्विजय जी ने, हमारा कॉपीराइट है mad Over Maps, मान लीजिए, नहीं mad over maps कॉपीराइट किसी का भी नहीं है, this was just an idea. मान लीजिए हमने इस पे पेटेंट ले लिया, कल को दिग्विजय जी भी चालू करते हैं, सर Mad Over Maps हम भी चालू करेंगे, तो हम आप पे दावा कर सकते हैं that you have actually violated, you have breached some of the principles, you owe me ten million dollars. हम आपके ऊपर केस करेंगे। अब ये केस चलेगा कि कैसे टेन मिलियन डॉलर है, तो हम बताएंगे देखिए हमारा प्रोडक्ट था, हम इसको ऐसे करते थे, अब दिग्विजय जी भी कर रहे हैं, हमारा इतना लॉस हो गया, हमें दस मिलियन डॉलर चाहिए, और हम लॉयर भी जाके ले लेंगे जॉनी डेप का, तो, तो आप हार भी सकते हैं। तो please understand, we are actually living in the world where everything is visible via your digital medium. तो अगर आपने कॉपीराइट वॉलेट किया तो we can go against you for the breach of this copyright, और आपसे हम पूरा वसूलेंगे पैसा, ये हो सकता है। और इसका पूरा प्रोसेस है, इसका पूरा प्रोसेस है, ठीक है। अब सही है दिग्विजय जी, चलिए आगे चलते हैं। ये तो हो गया पेरिस कन्वेंशन, किसके लिए याद रखिएगा आपका ट्रेडमार्क, इन्वेंशन, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी के लिए, इतना याद रखिए, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी। ओके सर, आपके कॉपीराइट लेने से पहले ही दिग्विजय जी ले लेते तो, हाँ अगर पहले ले लेते तो उनका है भाई। देखिए जो पहले कॉपीराइट ले लिया तो उसका है, हमें कोई आपत्ति नहीं है, वो पहले ले ले। जो कॉपीराइट जिसका है वो उसी का मान्यता है। आप अगर बाद में ले रहे हैं तो आप, अब आपको उनको पैसा देना पड़ जाएगा, या आप कॉपीराइट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ऑलरेडी वो कॉपीराइट हो चुका है। अच्छा, 1886 berne convention, जैसा कि हमने पढ़ रखा है, लिटरेरी और आर्टिस्टिक वर्क वाला जो हमने पढ़ रखा है, जैसे नॉवेल्स हैं, शॉर्ट स्टोरीज हैं, पोएम्स हैं, प्लेज हैं, सॉन्ग है, ओपेरा है, म्यूजिकल्स हैं, drawings, painting, sculptures, architectural works, ये सब इसमें आता है। दो चीज क्या नहीं आती है, सिनेमाटोग्राफी देख लीजिए, कभी मूवी नहीं लिखा होगा, प्लेज लिखा है, plays, plays means, uh, that you do in no theatre, the theatric plays, वो है इसमें protected. Drawings, painting, sculptures, architectural works. नहीं, even if I don't take a lawyer, I am also strong as a lawyer, don't worry. Songs, opera, musicals, ये सब। सिनेमाटोग्राफी नहीं है, सिनेमाटोग्राफी नहीं है, और दूसरा क्या नहीं था, फोटोग्राफी। ये फोटोग्राफी आपको कहीं नहीं दिखेगा, पेंटिंग दिखेगा, पेंटिंग, ड्राइंग, ये सब आप कर सकते हैं, ये नहीं मिलेगा। ठीक है, चले आगे आइए। अच्छा, अब एक नाम और आता है, Madrid, Madrid protocol for the international registration of marks. अब होते हैं ट्रेडमार्क। जैसे मान लीजिए आपने एक कंपनी का अपना नाम, अब देखते हैं ना, लिख लिखे आता है गोला में टीएम, ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क है कि आप जो ट्रेड करेंगे तो आपकी जो पहचान है वो इससे होगी, आपकी पहचान इससे होगी जब आप करेंगे ट्रेड।
It provides for the international registration of trademarks by way of one application that can cover more than one country, और इंडिया ने इसको एक्सीड कर लिया है। तो हम ट्रेडमार्क्स रजिस्टर कराते हैं। रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क आप देखते होंगे, जब आप कोका कोला पीते हैं तो आप देखते होंगे पीछे लिखा रहता है registered trademark of this company. जब आप एसी खरीदते हो लिखा रहता है registered trademark of this company, क्योंकि जब वो ट्रेड हो रहा है तो वो उसका पूरा वैल्यू है। अब कोई ट्रेडमार्क के समय कोई नाम नहीं चुरा सकता। फॉर एग्जाम्पल, अब कैरियर का डब्बा है, अंदर रखें एसी हुजाई का, वो नहीं हो सकता। ट्रेडमार्क है, and you can not copy this trademark, you can not copy this trademark. So this is your Madrid protocol for the international registration of marks. Madrid कहां है? बहुत बढ़िया सृष्टि जी, स्पेन में है, हमने देख रखा है। अच्छा, एक बुडापेस्ट ट्रीटी भी है, ये भी इंपॉर्टेंट। देखिए सब चारों प्रीलिम्स का डायरेक्ट प्रश्न है, which of the pairs are correctly matched, यही आएगा, इसको याद रखना है। If play has patent, how movie based on plays release like Haider. हाँ तो अच्छा अंकिता जी, अब देखिए क्या होता है। मान लीजिए I had a copyright on my play, कब का है प्ले? मान लीजिए 500 साल पहले का है, तो ऑथर के मर जाने के 50 साल तक ही रहता है, ठीक है, उसके बाद तो नहीं रहेगा, आजीवन नहीं चलेगा, ठीक है। मान लीजिए अभी ऑथर भी है और हमें फिर भी मूवी बनाना है, तो what we do is there is an agreement. Agreement में क्या है, आप हमको थोड़ा सा रॉयल्टी दे दीजिए, I allow you to use my novel, I allow you to use my novel. Hungary में कौन है? अरे हंगरी नहीं है, स्पेन, मैड्रिड, स्पेन मैड्रिड, ठीक है। प्लान बी क्या होना चाहिए? किसका, किसका प्लान बी ढूंढ रहे हैं? प्लान बी होता नहीं है। प्लान बी अगर होगा जिंदगी में तो खुद आ जाएगा, चिंता मत करिए। प्लान बी सोच के प्लान ए मत बनाइए। अगर वाकई में प्लान बी जिंदगी में आना है तो वो खुद आ जाएगा अपने, इतना मेहनत अगर आप कर लेंगे तो उसका चिंता ही मत करिए। अरे इतना इतना निगेटिव क्यों सोच रहे, नहीं हो तो पहले कोशिश तो कर लीजिए, होगा क्यों नहीं। इतना मेहनत की जा रही है सुबह से शाम, चार पांच session हो रहे हैं, अभी भी नहीं होगा तो कब होगा? हमारे समय में तो नहीं था ये सब। बुडापेस्ट ट्रीटी इंटरनेशनल, देखिए दो गौर सुनिएगा, ये आएगा प्रश्न, international recognition of the deposit of micro organisms for the purposes of patent procedure. India has acceded to this treaty also. अब ये आएगा, सिंपल, बस याद रखिए, सिंपल। प्रभास जी अभी डिस्कस करते हैं, अभी डिस्कस करते हैं, ठीक है, थोड़ा देर दीजिए। चार पांच नाम याद रखना है आपको। एक तो आपको याद हो गया पेरिस किसके लिए है, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी के लिए, ठीक है। बर्न आपने देख लिया किसके लिए है, लिटरेरी वर्क्स के लिए, लिटरेरी वर्क्स के लिए।
फिर आपने देखा है मैड्रिड, मैड्रिड किसके लिए है जल्दी से बता दीजिए, ट्रेडमार्क्स के लिए, ट्रेडमार्क। और आपका हो गया बुडापेस्ट, बुडापेस्ट किसके लिए है? Deposit of micro organisms, deposit of micro organisms for the purpose of patent procedure, for the purpose of patent procedure, for the purpose of patent procedure. चार नाम बस याद रखिए, प्रीलिम्स का क्वेश्चन आना होगा तो इन्हीं में से आएगा। अब आजकल प्रश्न मुश्किल आएगा, which of these are correctly matched, only two pairs are correctly matched, only three pairs, तो अब ये परेशान करेंगे आपको, तो आपको ये नाम याद रखना होगा, ठीक है, ठीक है। <laughs> चलिए, लाइफ में ना एग्जाम के बाद ना एग्जाम के पहले कोई सेट नहीं होता, ये सब आप लोग का भ्रमित हैं, आप बहुत ज्यादा भ्रमित हैं, तो आप अपना भ्रम दूर कर लेंगे तो आप शायद तैयारी पे उतर जाएंगे, क्योंकि आप तैयारी नहीं कर रहे हैं फिलहाल, तो आप इन्हीं विवादों में पड़े हुए हैं, ठीक है। बुडापेस्ट से कौन सी रिवर, ये तो आप बताएंगे हमको, बुडापेस्ट तो कितनी बार आपको बताया है, बुडापेस्ट से कौन सी रिवर निकलेगी अभी आप ही बताएंगे थोड़ी देर में, अभी देख लीजिए, अभी हम आज ज्योग्राफी मैप में आते हैं। ये चार नाम याद रखिएगा, मैड्रिड, बुडापेस्ट, बर्न, पेरिस, ये चार नाम याद रखिएगा, that would be all. Prelims का क्वेश्चन आना होगा तो इससे हो जाएगा। आइए एक बार जल्दी से देख लेते हैं कहां है बर्न। दिख गया बर्न? बर्न कहां पे दिखी गया होगा आप लोग को? बर्न कहां पे दिख गया होगा? I am good, I am good Rahul ji. Bern दिख गया कहां है? स्विट्जरलैंड में है। अच्छा, question is, question is Bern is situated on river Rhine, बताइए Bern is situated on river Rhine, हाँ या ना, बताइए, बताइए क्या बोलेंगे? Budapest is situated on Rhine, हाँ बुडापेस्ट एक इंटरनल सिक्योरिटी का, वो जब आएगा तब बता देंगे। अभी यहां पे आपका लिटरेरी वर्क, ट्रेडमार्क, पेटेंट की बात कर रहे हैं। चार चीजें हैं आपका जिसको अभी हम बता रहे हैं आपको। क्या बुडापेस्ट, सॉरी बुडापेस्ट बोल रहे हैं, this your Bern is on Rhine river है क्या? अरे river, yes, it is not on Rhine. देखिए राइन ऐसे जा रही है, ये देखिए ये ऊपर जा रही है ऐसे, Rhine goes like this, this is river Rhine going above, this is your Danube going like this, this is Bern Switzerland, ठीक है, बर्न आपको दिख गया होगा, this is your Bern, done, Switzerland Bern. Switzerland north we have Germany France, Germany France, and in the south we have Italy, पूरा इटली है ये Italy. So Germany, France, Italy and some part of Liechtenstein and Austria, Liechtenstein and Austria.
I think we have done this already. थोड़ा सा और आगे चलते हैं। बर्न किस नदी पे है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लोगों को लगता है राइन पे होगा, लोगों को लगता है रोन पे होगा, लोगों को लगता है डैन्यूब पे होगा। It's on river Aare, it's on river Aare, double A R E, Aare. Okay, so this is river Aare. अगर आपको दिख रहा होगा यहां पे तो you can see this river Aare, this is Bern. तो why I am doing this is because आप तो यूपीएससी ज्योग्राफी के मामले में ना बिल्कुल एकदम उतर आया कि कुछ भी पूछेंगे। अब ये वो चीजें जो थोड़ा बहुत एक बार देखने के बाद, दो बार देखने के बाद आपके दिमाग में बैठ जाएगी। जैसे कि अभी एक प्रश्न पूछा है कि बुडापेस्ट कहां है, बताइए तो बुडापेस्ट किस नदी पे है, कौन बताएगा? Budapest is on which river? गलत नहीं होना चाहिए। Budapest, Hungary, which river? नहीं, we have not discussed Aare anywhere. This is the first time I am speaking of Aare river. I left it for the Bern. River Danube, very correct. Srishti ji Parth बिल्कुल सही है। River Danube, we have Danube और Danube, we have your this Budapest upon. Budapest उसी के ऊपर है, इसको याद रखिएगा, डैन्यूब के ऊपर है, ठीक है। तो आप अभी तक बर्न देख लिए। अच्छा जेनेवा देख लीजिए, आपको पता ही है जेनेवा, ये this is your Lake Geneva, इसी के वेस्टर्न भाग में आप देखेंगे तो जेनेवा है। दिस इज योर जेनेवा, और ये देखिए जेनेवा है। अब ये देखिए river Rhone, river Rhone flows from here, ये आपका रिवर रोन निकल रही है। This is your river Rhine, this is your river Rhine, ये रिवर आरे है, river Aare, river Aare, Rhone Aare Rhine, Rhone Aare Rhine goes above, Rhine goes above, मतलब towards the north. Is it fine? Clear हो गया? कोई डाउट? कोई डाउट किसी को भी? आइए राइन को जैसा कि हमने आपको बताया, देखिए राइन ऊपर जा रही है, flowing this side. River Rhine पे क्या क्या है आपको पता भी है, आपको बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। River Rhine makes border between Switzerland and your Germany, Switzerland and Germany. Also makes border between Germany France, Germany France के बीच में भी ये बॉर्डर बना रही है। कोई डाउट किसी को भी? लगभग आपका एम्स्टरडैम, रॉटरडैम, बॉन सब इसी पे है, बॉन सब। आरे कहां पे है? आरे ये रहा ना, दिस इज रिवर आरे, देख लीजिए, this is your river Aare, this is your river Aare, ठीक है, डन। रोन कहां गिरती है आपको बताना है ये तो, वेयर राइन कहां गिरती है, पहले राइन से बताइए।
आरे का जाने दीजिए नियमा जी, वो अपने ट्रिब्यूट एक किसी नदी में ही गिर जाएगी जाके, किसी नदी में ही मिल जाएगी। देखिए परेशान होंगे इतना तो पढ़ नहीं पाएंगे, इतना ज्यादा याद करने का मतलब वो ये थोड़ा ना पूछेंगे आरे कहाँ गिर रही है, वो आपको क्या पूछते हैं कि बर्न कहाँ है, बॉन कहाँ है, ये पूछते हैं। अगर वो ये पूछने लगे कहाँ कौन नदी गिर रही है तो इतना बड़ा ये पूरा विश्व का मैप है कि परेशान हो जाएंगे। इतना मत परेशान होइए। How many percentage of Switzerland is mountains? अब ठीक है, so they could ask you this in perhaps PCS या एसएससी में पूछ लेंगे, यूपीएससी में तो नहीं पूछेंगे वो। होगा I would say पूरा स्विट्जरलैंड तो आपका पूरा ही लगभग ये आपका वॉस्जेस है, पूरा ही फॉरेस्ट है, एल्प्स है इधर पूरा। I would say around 60-70% तो होगा ही पूरा, आराम से होगा, 60-70% तो आराम से होगा। बताइए राइन कहां गिरती है पहले बताइए, राइन का माउथ कहां है? राइन का इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट रिवर उसका हमें पता होना चाहिए। राइन का कहां है माउथ बताइए, राइन का माउथ कहां है? Very correct, Rhine North Sea, Rhine is going to the North Sea. देख लीजिए इसमें भी देख सकते हैं, Rhine goes towards the North Sea, Rhone goes south towards Mediterranean, Rhone goes south towards Mediterranean, Rhine goes towards the North Sea, Rhone goes towards the Mediterranean, goes towards the Mediterranean. Done है, ठीक। तो berne convention आज आपने देखा, और berne convention के तहत हमें एक चीज समझ में आई कि अपना ट्रेडमार्क, लिटरेरी वर्क, इन सब चीजों को बचाना हो तो berne convention डील करता है लिटरेरी चीजों से। आइए एक प्रश्न आपके सामने प्रीलिम्स का देखते हैं। Which of these are correct? Which of these are correct? One, Berne Convention protects, protects novels and plays. Two, Budapest Convention talks about microorganisms deposit for patent, for patent. ठीक है। Third, third, Paris Convention deals with trademark, trademark. Which of these are correct? A, 1 and 2, B, 2 and 3, C, 1 and 3, D, 1, 2 and 3.
आराम से देख लीजिएगा, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। हाँ बिली जी सही बोल रहे हैं आप, राइन को बहुत अच्छे से क्लीन किया गया है। All 1 and 2, 1 2 3 D, 1 and 2 D, क्या लगता है आपको, क्या है answer? Just a second, no I think some, चलिए ठीक है, 1 एंड 2। अच्छा, अगर पेरिस कन्वेंशन ट्रेडमार्क का था तो मैड्रिड किसका था फिर? मैड्रिड किसका था? अभी बात की है, यही छोटी छोटी चीजें हैं। Paris convention dealt with industrial designs, industrial property को बचाने के लिए है, उसका डिजाइन, उसका पेटेंट, रिसर्च, उसको बचाने के लिए है। ट्रेडमार्क आप किसके तहत बचा रहे हैं? It is your Madrid, it is Madrid, ठीक है, ट्रेडमार्क आपका मैड्रिड हो गया। तीसरा is wrong, answer would be 1 and 2, ये आपका दोनों ही सही है। बहुत बहुत बधाई हो आप लोग को। चलिए, अच्छा ऑप्शन नहीं दिख रहा था, I am so sorry. चलिए, so that would be all from my side and, uh, I would like to welcome Commander now to give you some ideas about कि कैसे क्या चीजें की जा रही हैं। Let allow me some time, I just open up the gate. Let's Commander come now. Okay, so Mister Commander is here now and, uh, he wants to give you some idea. Idea ये देना है, इनका पूछना है कि क्या आपको पता है मेक्सिको सिटी कहाँ है? Do you know where Mexico City is all about? या मेक्सिको सिटी कहाँ है, क्या आपको ये पता है? हाँ, इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी यूज होगा तो पेरिस, ट्रेडमार्क होगा तो मैड्रिड, बर्न होगा तो लिटरेरी, बुडापेस्ट होगा तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बस याद रखिएगा। अच्छा ठीक ठीक, बताइए, मेक्सिको सिटी मेक्सिको की कैपिटल है, ठीक है। इनका कहना है कि क्या आपको पता है Mexico City, that is the capital of Mexico, is sinking. United States के साउथ, बिल्कुल सही। तो मेक्सिको सिटी इज सिंकिंग, तो मेक्सिको सिटी ऐसा नहीं कि एकदम आपका ओशन पे, Mexico City somewhere in the mid of the continent and it is, it is sinking. Why it is sinking? अब इन्होंने बता रहे हैं, ये एक पॉइंट लेके आए हैं। He says that it is sinking because the aquifers there, the aquifers, aquifers means the water beneath your crust, the water beneath the land it is actually being utilized at a much faster pace as relative to its recharge. इनका कहना है कि जो आपका पानी है मेक्सिको सिटी के नीचे जो जमीन है, धरती है, उसके नीचे जो पानी है, उसका इतना ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन है, इतना ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन है कि सब लगभग पानी यूज हो रहा है और वो रिचार्ज नहीं हो पा रहा है। Because of which Scamander जी कहते हैं कि because of this वहां एक वैक्यूम बन रहा है और धीरे-धीरे कई बार वहां पे होल्स निकल के आ जाते हैं, सड़कें धंस जाती हैं, बिल्डिंग्स टेढ़ी हो रही हैं। So this is about, this is बका, this is about your, this is about your Mexico City and the sinking Mexico City because of aquifers. हाँ, अभी आपको दिखा देते हैं कैसे, ठीक है। So you have this part, okay. So Mexico City is somewhere here. This is your Mexico City. So what is happening is here is, uh, there is perhaps the layer that is there of the land beneath which there is actually the water. Beneath this is the water, aquifer. This is your aquifer. And since it is taken out at a much faster pace as compared to its recharge, ये पूरा vacuum हो रहा है and this land is subsiding down. This land is subsiding down. This is a problem there. And it is said that in the last 60 years, almost, almost, let me see. Okay, Scamander ji says in the last 60 years, 32 feet has sinked down. The whole area has sinked 32 feet in the last 60 years. 60 years में 32 फीट तो अंदर जा चुका है। और अभी भी जो एवरेज चल रहा है as per Scamander ji, he says that somewhere around 3 feet per year अंदर ही जा रहा है, सिंक कर रहा है। 3 फीट पर ईयर अभी भी सिंक कर रहा है। Like if someone like me, 6 feet 2 inches, he would be going inside the land in just 2 years. 2 साल में हम इतना अंदर चले जाएंगे। This is, this is your Mexico City and the curious case of Mexico City that is sinking. That would be all from my side. Scamander जी का बहुत ही एक अच्छा सा मैसेज मिला। आज 3 बजे session होगा, 4 बजे भी होगा, आ जाइएगा, स्पेशल होगा ऐप पे, आ जाइएगा, ठीक है। And we have this combat going on July 24, 11 a.m. Please do take part in the combats. These combats are really very helpful, no? You get a lot of ideas about how to talk about, uh, maybe the test and how to walk the tests. What is the fin? Actually, uh, वहां पे हो क्या रहा है ना कि जब वैक्यूम नीचे बनेगा तो लैंड का जो प्रेशर नीचे पानी से मिलता रहता था ना, पूरा सबस्ट्रेटम भरा रहता था, वो खाली हो रहा है, तो लैंड कहीं ना कहीं धंस जा रही है अंदर, कहीं ना कहीं लैंड धंस जा रही है बीच बीच में। बता दिए।
ठीक है, लेजेंड्स का विजडम सीरीज चालू हो चुका है, तो इसको आप अटेंड कर सकते हैं, 20 से चालू हो चुका है। Optional carnival is already started, तो आप कोई भी ऑप्शनल आप चुन सकते हैं वो। एंड डाउट दरबार आपका 20, 21, 22 को लग रहा है, दे, देख लीजिएगा ध्यान से। नोट्स 2.0 हैज ऑलरेडी कम बाय, और हमने इस पे कल session भी ले लिया था, काफी कुछ आपको बता दिया था, ठीक है। And batches are starting 21, 21 of July, देख सकते हैं आप इन बैचेस को भी। और बहुत बहुत धन्यवाद। निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। उम्मीद है आप लोग बेहतर पढ़ेंगे, स्वस्थ होंगे, पढ़ते रहिए। That would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद, अपना ध्यान रखिएगा, जय हिंद। Thank you, thank you so much.